जय माता दी दोस्तों, आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। आइए जानते हैं साल 2021 में रक्षाबंधन कब है, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, इस दिन राहु काल का समय क्या रहेगा, भद्रा काल का समय क्या रहेगा और राखी बांधते समय किस मंत्र का जाप करना चाहिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं रक्षाबंधन के शुभ मुहूर्त के बारे में। 22 अगस्त रविवार के दिन रक्षाबंधन है और इस दिन राखी बांधने का शुभ मुहूर्त रहने वाला है सुबह छह बजकर बारह मिनट से लेकर शाम छह बजकर तीन मिनट तक। इस दिन भद्रा काल का समय मान्य नहीं होगा। अभिजीत मुहूर्त रहने वाला है दोपहर बारह बजकर चार मिनट से बारह बजकर पचपन मिनट तक। इसके साथ ही राहु काल का समय रहने वाला है शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर बारह मिनट तक। कहा जाता है कि राहु काल में पूजा करना या फिर राखी बांधना अशुभ माना जाता है। इसके साथ ही अगर भद्रा काल का समय रक्षाबंधन के दिन होता है तो कहते हैं कि भद्रा काल के समय भी राखी नहीं बांधनी चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि रावण की जो बहन थी उसने भी रावण को भद्रा काल के समय राखी बांधी थी, जिसकी वजह से रावण का विनाश हुआ था। रक्षाबंधन का त्योहार आता है सावन महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को। तो आइए जान लेते हैं पूर्णिमा की तिथि कब से लेकर कब तक रहने वाली है। पूर्णिमा की तिथि प्रारंभ हो रही है 21 अगस्त की शाम सात बजकर एक मिनट से और ये तिथि समाप्त हो रही है 22 अगस्त की शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट पर, क्योंकि पूर्णिमा का जो दिन होता है वो हिंदी महीने का आखिरी दिन होता है। इसके बाद से नया हिंदी महीना प्रारंभ हो जाता है। बात करते हैं पूर्णिमा के दिन सूर्योदय, सूर्यास्त और चंद्रोदय के समय की। तो सूर्योदय का समय रहने वाला है 22 अगस्त को सुबह छह बजकर नौ मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर उनचास मिनट, चंद्रोदय का समय रहेगा शाम सात बजकर आठ मिनट पर। अब मैं आपको बताती हूँ कि राखी बांधते समय किस मंत्र का जाप करना चाहिए। राखी बांधने का जो विशेष मंत्र है वो इस प्रकार है। येन बुद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वा मनुबध्नामि रक्षे मा चल मा चल। वैसे तो हिंदू धर्म में रक्षाबंधन का त्योहार मनाने के पीछे बहुत सारी धार्मिक मान्यताएं प्रचलित हैं। उनमें से एक धार्मिक मान्यता है कि यमराज की बहन यमुना ने आज ही के दिन उनकी कलाई में राखी बांधी थी, जिसके बदले यमराज ने यमुना को अमरता का वरदान दिया था। एक और पौराणिक कथा है जो कि भगवान कृष्ण और द्रौपदी से भी जुड़ी हुई है। एक बार भगवान कृष्ण की अंगुली कट गई थी, जिसे देखकर द्रौपदी ने बिना देर किए अपनी साड़ी का पल्लू फाड़कर भगवान कृष्ण की अंगुली को बांध दिया था। भगवान द्रौपदी के इस कार्य से बहुत द्रवित हुए। कहा जाता है कि तब भगवान कृष्ण ने इसके बदले में द्रौपदी की रक्षा तब की थी जब उसका चीरहरण हो रहा था।
इसीलिए रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाई की कलाई में राखी बांधती हैं और बदले में भाई उनकी रक्षा करने का वचन उन्हें देते हैं। भाई को राखी बांधने से पहले एक राखी भगवान गणेश को और एक भगवान कृष्ण को अर्पित करनी चाहिए। उसके बाद घी का दीपक जलाकर सबसे पहले भाई को तिलक लगाना चाहिए और फिर आरती उतारनी चाहिए। इसके बाद भाई को पूर्व या फिर उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके बिठाने के बाद ही राखी बांधनी चाहिए। राखी बांधने के बाद भाई को मिठाई खिलाई जाती है और ऐसा कहा जाता है कि राखी बांधते समय भाई और बहन दोनों का ही सिर ढका होना चाहिए। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।